खोब सारा चौकलेट, कुछ खतरनाक चीजे, मज़ेदार शरारती और खोब सारी मस्ती आज के दरादा के असली बनाम चौकलेट खानी की चुनोती में आपका यहीं इंतजार कर रहा है क्या मैं पहले देखू? हाँ चलो प्रिंगल्स और टबैसको? स्वाधिस्ट होगा, पर थोड़ा तीखा भी मुझे यह खाने का बहुत मन है वाँ, मैं भी यह खाना चाहती हूँ चेल्सी, मतपुन बात यह है कि तुम उस पर ज़्यादा सॉस न लगाओ, वरना बहुत तीखा हो जाएगा चट पटा था दाइना, अब तुम चलो हाँ, बिल्कुल वाँ, चॉकलेट प्रिंगल्स, वो भी चॉकलेट सॉस के साथ यह तो कमाल का है ओ, मैं भी यह खाना चाहती हूँ नहीं, यह सिर्फ मेरा है कितना स्वाधिस्ट है अरे, सुनो, एक तो दे दो चाहिए था, अब देखो, गुस्से में वो कैसी शरार्ट करने जा रही है डाइना, रुको, बदला लेने के लिए तो मैं कुछ भी कर सकती हूँ चेल्सी, वो कितना तीखा होगा बहुत बुरा नहीं, ऐसा नहीं है यह बहुत स्वाधिस्ट है सच में, फिर क्या मैं यह खा सकती हो और देखिए, डाइना चेल्सी के जाल में फस गई हाँ, मुझे तो अपनी दोस्त के लिए कोई अफसोस नहीं हो रहा है लाओ, मैं तुम्हारी मदद करती हूँ इससे तुम्हारे चॉकलिट चिप्स और भी अच्छे हो जाएंगे चेल्सी, क्या तुमने आग बुजाने की मसीन भी त्यार रखी है इसके लिए आ, कितना तीखा, मेरा मुझ जल रहा है वाँ, डाइना तो एक असली ड्रैगन निकली नहीं, चिप्स नहीं ये, मेरी शरार्द काम कर गई अरे नहीं, मेरे चॉकलिट चिप्स को क्या हो गया चेल्सी, तुम्हें मेरे चिप्स चाहिए था ना, तो यहलो चेल्सी, तुम्हें तो एक चॉकलिट का फॉंटेन मिल गया अपने आपको किसमत वाली समझो स्वादिस्ट चलो, देखते हैं ब्रॉकली उफ, ब्रॉकली नहीं चेल्सी, तुम्हें तो बेहतर वाला मिला है आशा है किसका स्वाद अच्चा हो चलो, देखती हूँ कितना स्वादिस्ट? मुझे भी वो चाहिए यह सिर्ट मेरा है एक दमला जवाब डाइना, इश्या मत करो तुम्हारे पास अपना भी ब्रॉकली है एक दम ताजा और पॉष्टी खा कर देखती हूँ शायद उतना बुरा नहों नए, यह तो भयानक है डाइना, अभी विचारी है कि उसे एक छोटता टुकड़ा मिल जाए पर चेल्सी बाटना नहीं चाहती ओ, आइडिया ब्रॉकली स्मूदी एक स्वादिस्ट और ताजा ड्रिंक बस कुछ ही मिनट में यह तयार हो जाएगा स्पस्ट्रूप से यह चेल्सी को पसंद नहीं है डाइना तो अभी से खुश और उड़्जा से भरी हुई लग रही है और अब वो जिम जाने के लिए तयार है चेल्सी को डाइना की नई स्पोर्ट्स वाली स्टाइल काफी पसंद आई क्या मैं वो पी सकती हूँ? नई, या मेरा है? उफ, ठेक है, मेरे पास अपना है और यह ज़्यादा स्वादिस्ट है चेल्सी, तुम जानती हो न कि ज़्यादा चॉकलिट सेथ के लिए ठीक नहीं है पर इसका स्वाद कितना अच्छा है हमने तुम्हें चिताम नहीं दी थी अब जाओ, जीम में पसी ना बहाओ ओ, या मैं ले रही हूँ नहीं वाँ, पॉपकॉर्ण अब तो मुझे एक सिनेमा हॉल में बैटकर अच्छी मुवी देखने का मन है मेरे पास भी एक आईडिया है डाइना, चलो चेल्सी, मेरे मन में भी यही था चेल्सी, यह बहुत अच्छा आईडिया था चॉक्लिट पॉपकॉर्ण और एक बढ़िया फिल्म तो कमाल की जोड़ी है एकदम सही कहा अरे, यह नहीं अपना पॉन बंद करो, तुम सिनेमा हॉल में हो चुपो जा माफ करना, डाइना तुम सब को परिशान कर रही हो मैं अब तुम्हें मूवी दिखाने कभी नहीं लेकर आऊंगी वैसे तुमने कहा था कि तुम्हारे पास चॉक्लिट पॉपकॉर्ण है ना बहुत स्वादिस्ट है हाँ, तो क्या हुआ? अरे, मेरा पॉपकॉर्ण कहा गया? डाइना, चेल्सी का ध्यान फिल्ल से मत अटाओ तुमने सब खुदी खत्म कर दिया है अरे हाँ, मेरे पास एक योजना है हाँ, हाँ अरे, तुमने तो चेल्सी को एक जटका दे दिया अब तुम यहलो डाइना लाइट किसने बंद किया? चलो देखते हैं लाइन मिर्च, डाइना, किसमत ने तुम्हारा साथ नहीं दिया तुम दूद कि एक गलास के साथ तैयार हो जाओ हम्, चॉकलिट मिर्च, स्वाधिस्ट तुम्हारे वाली के तरफ बिल्कुल नहीं तुम बस मुझे देखो और ज्यादा जलन मत करना ओ, आइडिया इस बर तुमने क्या सोचा है? चलो फिर से शुरुबात करते हैं, प्लीज डाइना, अब वो मिर्च तुम्हें खाना ही होगा तो अच्छा है वहाँ कि तुम ये जल्दी से कर लो अच्छा, ठीक है मैं यह कर सकती हूँ हसी आ रहे है तो अब तुम इसका मजा लो नहीं, डाइना, ये क्या क्या चलो ढककन उठाते हैं, वाँ, कैमरा और मेरे पास चॉकलेट वाला है, क्या मैं शुरू करूँ? हाँ, चलो कितना स्वादिस्ट है मुझे चॉकलेट बहुत पसंद है क्या मैं तुमारी एक फोटो खीचू? हाँ, क्यों नहीं? अवे, इसका फ्लास तो बहुत ही चमकीला था तुम्हें चस्मे पहन लेने चाहिए थे मैं अन्दी हो गई हूँ यही मेरा मौका है कितना स्वादिस्ट है मैं तो चॉकलेट जिन्दिगी भर खा सकती हूँ ये, मैं फिर देख सकती हूँ अरे, मेरा कैमरा कहा गया? उप्स तो तुम अपना यहाँ दो येलो ओ, आइडिया चेल्सी, एक फोटो शूट के लिए तयार हो जाओ थोड़ा और मुस्कुराओ यह रहा और एक और अच्छे से स्माइल करो हाँ, बहुत भी बड़िया यह क्यो था? मैं अंदी हो गई हूँ और यह रही तस्वीरे क्या तुम देखना चाहती हो? अरे यार चेल्सी, तुमने हमें नहीं बताया कि तुम एक सूपर मॉडल हो इतने सुन्दर फोटो है क्या तुम सबको पोस्ट करना सिखाओगी? कि रहेगी? तुम पहले देखो आमा अरे वा, यह तो सबसे नए आईफोन है और यह तुम मुझे कुछ पुराने जमाने का मिल गया है पर इसकी खुश्बू तो कमाल की है ओ, यह चौकलिट है उसका तुम मजा लो और मैं, मैं यह कुछ लोगों को कॉल करती हूँ हेलो इस फोन को क्या हो गया है? मैं तुम्हें निराश नहीं करना चाहती हूँ पर वो भी चौकलिट का बना है स्वादिस्ट यह भी मैं ही रखूंगी लेकिन वो मेरा था और तुमने पूरा खा लिया हमारा खाना कहा है? लगता है इस फ़र मेरा डिश गायव हो गया है शुक्र है कि मेरे साथ ऐसा नहीं हुआ यह ट्विक्स शानदार लग रहे है क्या स्वाद है मेरा इस बर भूखे रने का कोई रादा नहीं है चेल्सी क्या मुझे एक दोगी? धन्यवाद अब चलो मैं इस छोटे से टुक्रे को और बढ़ा करती हूँ अब यह हुई ना बात कितना ज़्यादा चॉक्लेट चेल्सी, तुम्हें क्या चाहिए? प्लीज मुझे भी दोना नहीं, कितने गंदी हो मुझे लगता है कि तुम्हें एक सबक सिखाना ही होगा बाई बाई और अब यह चॉक्लेट सिर्फ मेरा है मुझे विश्वास ही नहीं हो रहा है चॉक्लेट भुट्टा पॉक्कन तो ज़्यादा अच्छा होता है मैं कितने किस्मत वाली निकली मुझे थोड़ा अपसोस तो है कि मुझे वो नहीं मिला पर मैं वही खाऊंगी जो मुझे परोसा गया है अरे, कितना जल्दी खत्म हो गया लेकिन मुझे एक योजना बनानी होगी कि और खाना कैसे मिल सकता है मैं बस इसे मिट्टी में डाल कर अच्छे से इसे पानी दे देती हूँ और अब थोड़ा इंतजार करना होगा वो, तुमने तो अपने लिए एक नया मकई का पौधा होगा लिया मुझे पूरा यकिन है कि मैं भी ऐसा कर सकती हूँ तुमने बस इसे थोड़ा पानी दे दे था ना मेरा सेरिल उतना स्वादिस्ट नहीं लग रहा है मुझे तो अपने डिश से कोई दिक्कत नहीं है मुझे चॉकलेट चिप्स किसी भी रूप में पसंद है हाँ, जो भी हो आशा है कि इसका स्वादिय जैसा दिख रहा है उसे बेतर हो मुझे ये सच में पसंद आया वाँ, एक सोनी का नेकलेस ये तो मुझे पहनना ही होगा मुझे भी यहाँ कुछ मिला है एक सस्ता प्लास्टिक वाला पर मेरे पास एक बढ़ी आइडिया है एक सेकिंड में ही ये एक दम चमकेगा मुझे लगता ये बहुत अच्छा लग रहा है इतना छोटा सा बर्गर बिल्कुल तुम्हारे वाले जैसा नहीं लेकिन मुझे जो मिला है उसी से काम चलाना होगा मुझे तो पता ही नहीं कि कहां से शुरू करूँ ये कितना बड़ा है मुझे एक बाइट लेने का बहुत मन है पर मैं जानती थी कि तुम ना कहोगी और इसलिए मुझे लगता है कि मेरी जादुई छड़ी अब फिर मदद करेगी उफ! मुझे कोई छोटा बिकार सा बर्गर नहीं चाहिए येलो ओ! ये मैंने नहीं देखा ये तो कमाल के है अरे मेंटोस से बेटर तो कोला ही होता है बुरा हुआ ये तो मेरा है कितना अजीब रंग है ओ! ये तो चॉकलिट सॉस है तब तो ये अभी साधारन मेंटोस नहीं होगा हाँ! जैसा मुझे लगा था ओ! ये जरूर तुम्हारे ड्रिंक के साथ एकदम अच्छे से जाएंगे क्या तुम्हें ना कहने का नावा कुछ आता है? तब फिर यह है तुम्हारे लिए एक छोटा सा सर्प्राइज या करने की कोई जरुवत नहीं थी मुझे ये चॉकलेट कैंडी बहुत पसंद है हाँ सच में बहुत स्वादिस लग रहे हैं हम इसा तुम्हारे डिश में तर क्यों होते हैं? इसके तुलना तो और किसी चीट से नहीं कुगा सकती है इसके अंदर तो कितना कम है और ये तो बिल्लियों के खाने की तरह लग रहा है यह आखिरी वाला था और अब सब खत्म मुझे अपना कैंडी थोड़ा दो ना है मा कितनी बार मुझसे कुछ मांगूगी ये तुमने क्या किया? तुमने मेरे लिए और कोई विकल्प नहीं छोड़ा यह बहुत ही स्वादिस्ट है बहुत अच्छा कितनी सुन्दर बेट्स है ओ हाँ, एकदम कमाल के मुझे तो लग रहा है कि यह चौकलेट है हाँ, मैं सही थी आशा है कि मेरा भी ऐसा ही हो चोट लग गई यह तो एक असली नेकलेस है इसका मतलब यह केम्ती गयना होगा ओ, मोतिया वह तो चौकलेट से बेतर है लेकिन ज्यादा खुश मत हो अब तुम क्या करोगी यह क्या हुआ, यह तोट कैसे गया पता नहीं इससे और बुरे चीज़ के बारे में तो मैं सोच भी नहीं सकती किसमत बस आज तुम्हारा साथ दे रही है क्या तुम देख रही होगी यह स्ट्रॉबेरी कितने ताजी और अच्छे लग रहे है यह और चॉकलेट साथ यह बहुत ही स्वादिस्ट होंगे एक दमला जवाब आशा है कि चॉकलेट से प्याज का स्वाद छिप जाए नई, यह कितना भयानक है लेकिन मैं अकेले ही इसका सामना नहीं करूंगी अच्छे गहरी सास लो एमा मेरे आखों से बहुत पानी आ रहा है मैं कुछ नहीं देख पा रही यह काम कर गया और अब तुम मुझे यह लेते वे नहीं देख पाऊगी तुमने ऐसा करने की हिमत कैसे किया अब बदला लेने का समय है प्याच यह कहां से आया उसका मजा लो आपको कौन सी चॉकलेट ट्रिट सबसे ज़्यादा पसंद आई इसके बारे में हमें कमेंट सेक्शन में चरूर बताएं और हम उसे अपने आगे के वीडियो में इस्तेमाल करने की पूरी कोशिस करेंगे दोस्तों बाई बाई